को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। आप सभी के डिमांड पे आज फाइनली SSC GD 24 की नई भर्ती का फिजिकल कटअप लेके सामने आ चुका हूं। अगर इतना नंबर है तो आपको फिजिकल में डेफिनेटली बुलाया जाएगा। फिजिकल के लिए तैयार हो जाओ, फिजिकल बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं। और दिन दोस्तों कंपटीशन लेवल क्या प्रीवियस ईयर के मुकाबले ज्यादा है या कम है, इसकी भी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो अब की बार SSC GD में वैकेंसी की बात करें तो 26,140 पदों वैकेंसी निकाली गई। अब प्रीवियस में 50,000 प्लस पदों वैकेंसी निकाली गई थी, पर प्रीवियस ईयर में कटऑफ बहुत ज्यादा हाई गए हुए थे। तो क्या इस ईयर प्रीवियस ईयर के मुकाबले इस ईयर कंपटीशन और ज्यादा हाई है, कटऑफ 10 नंबर 20 नंबर बढ़ जाएगा? तो ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे दोस्त। जो कंपटीशन प्रीवियस ईयर में था सेम कंपटीशन इस ईयर भी रहने वाला है। क्योंकि प्रीवियस ईयर में क्या था, ए इलेक्शन दिया गया था और ए इलेक्शन में बहुत अच्छे खासे बच्चे का भैया पढ़ने वाले बच्चे थे जिनके पास एक्सपीरियंस था, इसीलिए कटऑफ इतना हाई गया था। बट इस साल 90% नए बच्चे एग्जाम दे रहे हैं जिनके पास एक्सपीरियंस कम है, तो कट ऑफ उतना भी हाई नहीं जाएगा। हाँ, कट ऑफ हाई जाएगा, एक नंबर दो नंबर कट ऑफ हाई जा सकता है, इससे ज्यादा कट ऑफ हाई नहीं जाएगा। तो परेशान मत हो। और फिजिकल कट ऑफ के बारे में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले कंपटीशन की बात कर लेते हैं। तो कंपटीशन उतना भी नहीं है जितना आपने एक्सपेक्ट करके रखा हुआ है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, देखिए एक चार्ट के माध्यम से आपको समझाता हूँ कंपटीशन लेवल के बारे में। 2018 में वैकेंसी आई थी, कितने पदों पे भैया? 60,000 प्लस पदों पे वैकेंसी आई थी। कितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया था? 52 लाख प्लस बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया था। एग्जाम देने के लिए 52 लाख बच्चे नहीं गए थे, एग्जाम देने के लिए मात्र 30 लाख बच्चे गए हुए थे। मतलब भैया कितने बच्चे एब्सेंट हो गए? 20 लाख अप्रोक्स बच्चे एब्सेंट हो गए, एग्जाम देने गए ही नहीं, क्योंकि वो फॉर्म भर देते हैं। इसके बाद दोस्तों 2021 में फिर वैकेंसी निकाली गई। कितनी वैकेंसी थी? 25,000 प्लस पदों वैकेंसी थी। कितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया? रिकॉर्ड तोड़ बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया, 71 लाख प्लस बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया। ठीक है, टोटल कितने बच्चे एग्जाम देने गए? तो 40 लाख से थोड़े वो कम है, पकड़ लो 40 लाख बच्चे गए थे एग्जाम देने के लिए। ठीक है, मतलब फिर भी बहुत ज्यादा कम हो गए कंपटीशन। ऐसे ही 30-40 लाख तो ऐसे बच्चे एब्सेंट कर देते हैं। इसके बाद 2022 में वैकेंसी आई, कितने? 50,000 प्लस पदों पे। आपको लग रहा होगा इतनी बड़ी वैकेंसी है तो बच्चों ने रिकॉर्ड तो फॉर्म अप्लाई किया होगा, मात्र 54 लाख प्लस बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया था। आपको लग रहा होगा कट ऑफ कम गया होगा, कट ऑफ कम नहीं गए थे, कट ऑफ बहुत ही ज्यादा अच्छे खासे गए थे। क्यों? ए इलेक्शन मिला था, बट इसे ए इलेक्शन नहीं मिला तो कट ऑफ पे असर पड़ेगा इसका भी। ए इलेक्शन बहुत बड़ी चीज है मेरे दोस्त। एक्सपीरियंस बच्चे होते हैं जिनकी जो 4-5 साल से तैयारी कर रहे हैं, जब वो एग्जाम में बैठते हैं तो उनका पूरा प्रीवियस एक्सपीरियंस होता है। वो बिना पढ़े भी एग्जाम में बैठेंगे तो 110 120 नंबर ले आएंगे, इतना एक्सपीरियंस होता है तैयारी करने वालों का। तो वो था। और अब की बार वैकेंसी कितनी है दोस्तों? मात्र आपके 26,000 प्लस पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। और इसीलिए बोले कंपटीशन ज्यादा है, तो कंपटीशन थोड़ा मोड़ा ज्यादा है प्रीवियस के मुकाबले, बट इसका मतलब ये नहीं कि 10-20 नंबर बढ़ जाएगा। क्योंकि मेरे दोस्त जैसे कि आप 47 लाख प्लस बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है 26,146 पदों के लिए, एग्जाम में 47 लाख बच्चे नहीं जाएंगे, 30 से 32 लाख बच्चे एग्जाम देने के लिए बैठेंगे मात्र। हर साल का यही हाल है। और 30 से 32 लाख बच्चे जब एग्जाम देने के लिए बैठते हैं तो इसमें एक चीज और फायदा होता है। अब वो क्या है, तो देखिए 30 से 32 लाख बच्चे एग्जाम देने के लिए गए, अब इसमें से कितने बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा फिजिकल के लिए?
मात्र किया जाएगा। आठ गुना मतलब कितना होगा, तीस बत्तीस लाख का आठ गुना पकड़ लो जितनी वैकेंसी है उसका, तो दो लाख अप्रोक्स बच्चों को फिजिकल के लिए बुला दिया जाएगा SSC GD में, मतलब दो लाख प्लस बच्चों को ही बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए। प्रीवियस ईयर में भी बच्चों को बुलाया गया था, तीन लाख प्लस बच्चों को बुलाया गया, इसमें एक लाख बच्चे फिजिकल में एब्सेंट थे, वो एक लाख बच्चे फिजिकल देने गए नहीं। अब की बार भी जो वैकेंसी है इसमें दोस्तों देखिएगा तीस बत्तीस लाख बच्चों में से अगर दो लाख बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा फिजिकल के, तो उसमें से पचास से लेकर साठ हजार बच्चे एब्सेंट करेंगे। अब कंपटीशन कितना है, तो एक लाख चालीस हजार बच्चों से कंपटीशन है। फिजिकल में भी दोस्तों यही हाल है, उसके बाद मेडिकल में भी दोस्तों यही हाल है, मेडिकल में तक बच्चे एब्सेंट करते हैं, ये हाल होता है। अब दोस्तों इसी के अकॉर्डिंग अब मैं आपको एक फिजिकल कटअप बताता हूँ। अब फिजिक जितनी भी आपकी जो फाइनल कटअप जाती है, जैसे कि दोस्तों ये सब फाइनल कटअप है, देख सकते हैं फाइनल कटअप यूपी का आपका 131 नंबर है, एमपी का दोस्तों एक सौ उनतीस नंबर है, बिहार का एक सौ अट्ठारह नंबर है, राजस्थान का एक सौ छब्बीस नंबर है, फीमेल की है। ये मेल की आप कटअप देख सकते हैं, मेल की यहाँ पे एक सौ छब्बीस नंबर बिहार की है, राजस्थान की एक सौ बत्तीस नंबर है, इस टाइप का। तो जितना भी फाइनल कटअप जाता है इसका सोलह से लेकर सत्रह परसेंट कम नंबर आपके फिजिकल में उठाया जाता है। मतलब दोस्तों पकड़ लो अगर दोस्तों यूपी का एक सौ चौंतीस नंबर आपका है, किसका दोस्तों आपका फाइनल मेरिट, तो इसका फिजिकल कितना होगा, एक सौ सत्रह नंबर, एक सौ सोलह नंबर, हो सकता है एक सौ पंद्रह नंबर फिजिकल में बुला लिया गया हो। लेकिन फाइनल क्या है कि कटअप तीन बार उठते हैं। पहला कटअप उठता है आपके किसके लिए, फिजिकल के लिए, दूसरा कटअप उठता है आपके मेडिकल के लिए, और तीसरा आपके फाइनल कटअप होते हैं। तो इसलिए जो पहला कटअप होता है वो थोड़ा सा कम होता है। तो अब दोस्तों चलते हैं हम लोग मेन अपने मुद्दे के ऊपर, जो कटअप है वो कितना जाएगा है दोस्तों, और कुछ ऐसे स्टेट जिनका कटअप हमेशा हाई जाता है, तो इनका फिजिकल के लिए कितने नंबर बुला लिया जाएगा वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इससे पहले एक चीज और बता दूं, अगर आप SSC GD के साथ अग्निवीर की तैयारी कर रहे हो तो अग्निवीर जीडी के लिए Chakshu publication one of the best book market में आ चुकी है, जिसमें दोस्तों आपको मिलने वाले हैं चौबीस सौ प्लस बहुमूल्य क्वेश्चन, पचास आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। और दोस्तों ये वो आपसे पूरी पूरी सहायता कर देगी अग्निवीर जीडी के लिए। अगर अग्निवीर जीडी के साथ आप दोस्तों Agniveer tradesman, technical, clerk, nursing assistant की तैयारी कर रहे हो तो चक्षु पब्लिकेशन डिफरेंट कैटेगरी में डिफरेंट बुक आ जाती है, सारे वो पूरी पूरी सहायता कर देगी। सारे बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स में पिन कर दूंगा, वहां जाके आप दोस्तों इस बुक को परचेस कर सकते हो और अपने सिलेक्शन पक्का कर सकते हो अग्निवीर जीडी ट्रेड्समैन टेक्निकल की भर्ती में। देन दोस्तों अब आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर, कट ऑफ के बारे में। तो फिजिकल का कट ऑफ आपका उतना हाई नहीं जाएगा जितना आपने एक्सपेक्ट करके रखा हुआ है। अब दोस्तों जिन स्टेट का कट ऑफ बहुत ज्यादा हाई जाता है, सबसे पहले उन स्टेट का मैं सारा डाउट क्लियर कर देता हूँ। अब दोस्तों ये सारे स्टेट का कट ऑफ बहुत ज्यादा हाई जाता है, जैसे कि यूपी हो गया, एमपी, बिहार, राजस्थान, झारखंड, उत्तराखंड, दिल्ली, आपके हरियाणा। तो इसमें दोस्तों अगर ये स्टेट से आप बिलोंग करते हो तो एक सौ सत्रह नंबर तक आपका बन रहा है, तो फिजिकल की तैयारी में लग जाओ, आपको कंफर्म बुलाया। अब मैं हाई से हाई बता रहा हूँ, लो से नो, हाई से हाई जो जनरल कैटेगरी कट ऑफ था उसके एनालिसिस में मैंने इतना बताया कि सत्रह नंबर तक है, इससे कम भी होगा जो बॉर्डर एरिया के हैं, बॉर्डर एरिया हो गया चाहे नक्सल एरिया हो गया, उसमें भैया आप मैं बता रहा हूँ एक सौ पांच नंबर भी अगर आपने रखा होगा या एक सौ दस नंबर भी रखा होगा तो आप तैयारी में लग जाओ।
हो सकता है आपको बुला लिया जाए, क्योंकि कुछ कुछ एरिया में कट ऑफ और भी ज्यादा कम चल जाते हैं, बॉर्डर एरिया, नक्सल एरिया में। लेकिन दोस्तों मिनिमम अगर एक नंबर की बात करें तो अगर आपका 117 नंबर है तो आप फिजिकल तैयारी में लग जाओ, आपको फिजिकल में कंफर्म बुलाया जाएगा। ये सारे स्टेट इनका कट ऑफ हाई से हाई जाता है। अब दोस्तों लो से लो कट ऑफ की बात करते हैं तो लो कट ऑफ, ये सारे स्टेट का कट ऑफ लो जाता है, जैसे Assam, Punjab, Orissa, Gujarat, West Bengal, Kerala, all south India के जितने भी स्टेट हैं, ठीक है, इनका हाई से हाई कट ऑफ उठा के मैंने एक फिजिकल कट ऑफ आप सबके लिए तैयारी किया है। अब दोस्तों इनका फिजिकल कट ऑफ कितना जाएगा, तो 60 से लेके 75 नंबर तक अगर आपका बन रहा है 160 में से, तो भैया लग जाओ फिजिकल तैयारी में, आपको कंफर्म बुलाया जाएगा। इतना नंबर बना 60 से 75 नंबर के बीच में, ये सारे स्टेट के कम से कम कट ऑफ जाता है। इतना बन रहा है तो फिजिकल तैयारी में लग जाओ, क्योंकि अगर आप नहीं लगोगे तो फिर नहीं होगा। क्योंकि देखिएगा इनको बुला लेगा, इनके में तो ऐसा भी है ना कि जो बॉर्डर हो गए, नक्सल हो गया, ठीक है, आपका बॉर्डर एरिया हो गया, नक्सल एरिया हो गया, इसका हो सकता है साठ, मैं साठ बोल रहा हूं मैं, ऐसा हो सकता है फिफ्टी सेवन पे भी बुला लिया जाए, ठीक है, ये तो मैं बहुत ज्यादा बोल रहा हूँ फिजिकल के लिए, 57 पे भी बुला लिया जाए, 55 पे भी कुछ बुला लिया जाए कुछ राज्यों में, ऐसा हो सकता है। लेकिन इतना अगर आप रख लोगे 60 से 75 तो आपको कंफर्म बुला लिया जाएगा। ये सारे फिजिकल कटऑफ की बात करो, फाइनल कटऑफ नहीं है। फाइनल कटऑफ के मैं एक अलग वीडियो लेके आऊंगा कि फिजिकल के लिए इन सारे स्टेट से हो 60 से तो 75 नंबर बन रहा है तो आप दोस्तों नॉन हिंदी वाले स्टेट तैयारी में लग जाओ। और जो हिंदी वाले स्टेट है 117 नंबर तक आ रहा है, 117 नंबर नहीं तो 110 नंबर भी अगर आपने रखा है, 17 से 110, तो भैया लग जाओ फिजिकल तैयारी में, आपको कंफर्म फिजिकल में बुलाया जाएगा। अब फिजिकल कब तक हो सकता है, तो हो सकता है अप्रैल 27 तक हो, या दोस्तों ये डेट और भी आगे जा सकती है, चांसेस है कि तब तक हो सकती है। अब जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक इसके ऊपर कुछ भी डिसाइड नहीं हो पाएगा। अब मैं इसके थोड़ा डिपार्टमेंट से इंक्वायरी कर रहा हूं, अगर हो पाएगा तो इसके लिए भी मैं एक इंपॉर्टेंट सूचना लेके आ जाऊंगा सामने कि हाँ कब तक होगा। अभी तक मेरे को खबर नहीं है, बट हाँ लग रहा है कि अप्रैल 27 तक हो सकता है, चांसेस हैं, तो लग जाओ तैयारी में। अब आपके पास ज्यादा टाइम बचा ही नहीं है, ले देके 45 दिन का टाइम बचा हुआ है। अगर नहीं तैयारी करोगे तो फिजिकल में भी फेल हो जाओगे। मैंने नेक्स्ट ईयर इतने बच्चों को मोटिवेट किया फिजिकल में, दौड़ो दौड़ो दौड़ो, पर बच्चे दौड़ ही नहीं पा रहे, उन्होंने प्रैक्टिस नहीं किया है। और 5 किलोमीटर का रनिंग के लिए आपको स्टेमिना बनाना पड़ेगा। नंबर ज्यादा नहीं है, प्रीवियस आपको लग रहा होगा कि इस बार आपको लग रहा होगा 100 नंबर 120 नंबर चल जाएगा नॉन हिंदी का, नहीं, पैंसठ से 75 ही जाएंगे physical cut off. Final cut off आपके वही 90 से लेके 80 के भीतर अटकेंगे, इससे ज्यादा नहीं जाएगा। और दोस्तों जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ था सेम उससे एक नंबर ज्यादा ले लो इस ईयर में, एक से दो नंबर इतना ही जाएगा, इससे ज्यादा कंपटीशन नहीं है मेरे भाई। दिखने में लग रहा होगा कि बहुत है, लेकिन नहीं है, एक नंबर दो नंबर ज्यादा जा सकते हैं, इससे ज्यादा तो नहीं जाएगा, मेरे को पूरा कंफर्म यकीन है। तो मेहनत करनी है, मेहनत से पहले ही आप हार मान लोगे कि नहीं हो पाएगा तो फिर नहीं हो पाएगा। अगर मेहनत करके हार मानोगे तो फिर अलग चीज है, क्योंकि दोस्तों जब आईना में आप देखोगे तो आपको लगेगा कि 5 किलोमीटर रनिंग करना बहुत मुश्किल है, लेकिन पर डे आप प्रैक्टिस करोगे, आईना में अपने आप को देखना, आज आपको प्राउड फील होगा कि मैंने इतनी मेहनत की, दूसरे दिन इतनी मेहनत, तीसरे दिन इतनी मेहनत, और जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपके आंख में आंसू होगा, आईना सामने से खड़े हो गए और अगर मैं उस दिन अपने आप से जिद नहीं करता, अपने आप से बात करूँ कि देखिए दुनिया से बात करोगे दुनिया आपको टेंशन देगी, लेकिन अपने आप से बात करोगे तो आपको शांति मिलेगा। जब अब अपने आप से बात करोगे, अगर उस दिन मैं मेहनत करने से पीछे हट जाता, उस दिन मैं पाँव का दर्द देख लेता, अपने कमर का मोच देख लेता, तो मैं आज पांच किलोमीटर का रनिंग नहीं क्लियर कर पाता, मैं आज मेडिकल नहीं क्लियर कर पाता और आज मैं SSC GD की वर्दी नहीं पहन पाता, असम राइफल, बीएसएफ, आईटीबीपी का। मैंने अपने आप से जिद की, मैंने मेहनत की, मैंने पागलपन दिखाया, मैंने जुनून दिखाया, तब जाके आज मैं यहाँ पे हूँ। और ये जुनून और पागलपन को मेरा सलाम है, क्योंकि दोस्तों सिर्फ पागलों ने इतिहास रचा है, चालाक लोग इतिहास रचने के काबिल नहीं होते हैं। जो फौज में बंदे जाते हैं ना, वो थोड़े से हटियल होते हैं, क्योंकि दोस्तों वो तैयार होते हैं। क्योंकि जो बच्चा सिलेक्शन लेने के लिए पूरे अपनी अंतिम जिद तक जाएगा वही वर्दी ले पाएगा। और अभी आप देख रहे हो धूप का दिन आ रहा है, धीरे धीरे ऐसे ही धूप गिरते रहेगा और इसी धूप में आपको रनिंग करना है और इसी धूप में रनिंग कंप्लीट करके बदन पर वर्दी चढ़ानी है। और जब वर्दी पहन के आप खड़े होगे ना, तो जो प्राउड होगा ना जिंदगी में और कभी नहीं होने वाला। तो बस उस प्राउड के लिए और दोस्तों अपनी मेहनत के लिए लग जाओ, कोई भी दिक्कत नहीं है और वर्दी चढ़ेगी, इसका भरोसा दोस्तों मेरे को है आपके ऊपर। तो आप अपने आप के ऊपर विश्वास रखो और ये विश्वास ही है जो इंसान को कामयाब बनाती है। जब तक आप खुद के ऊपर विश्वास नहीं करोगे दुनिया में कोई विश्वास नहीं करेगा। दुनिया में हर कोई आपको पीछे टालने के लिए है मेरे दोस्त, आगे बढ़ाने के लिए कोई नहीं है। अगर आगे बढ़ाने वाला कोई मिलता है तो उसका साथ कभी मत छोड़ना। और आपका भाई हमेशा आपको आगे बढ़ाने का सोचता है, कभी भी मैंने ऐसा नहीं सोचा कि आपको पीछे खींचना है। हमेशा मैं यही सोचता हूँ कि मेरा एक एक सब्सक्राइबर जो भी मेरी वीडियो देखता है उस सारे के बदन पे वर्दी चढ़े, C I S F, B S F, I T P, मेरे सब्सक्राइबर मेहनत करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। जब दोस्तों मेरा एक सब्सक्राइबर मेरी वीडियो देख के पढ़ाई करके सिलेक्शन पाता है, कहता है सौरभ भाई आपकी वीडियो देख के मैं मोटिवेट हुआ, मैं पढ़ने को तैयार हुआ, मेरा एक सब्सक्राइबर भी अगर वर्दी पाता है तो जो प्राउड फीलनेस होता है मेरे को कि दुनिया में इससे ज्यादा मैंने और कुछ नहीं कमाया, मैंने आप सभी का प्यार कमाया है। और बस ऐसे ही प्यार करते रहो और मेहनत करते रहो। और मैंने कहा हमेशा कहा है ना, या तो जान लगा दो या फिर जाने दो, तुम्हारे बस की नहीं है। तो जान लगा दो, जितना रगड़ा उतना तगड़ा। फिजिकल में तैयारी में लग जाओ और रगड़ के रख दो, जितना रगड़ा उतना तगड़ा, जितना रगड़ा उतना तगड़ा, रगड़ के रख दो। और बदन पे वर्दी तो चाहिए चाहिए, रगड़ना है, जब तक रगड़ोगे नहीं तब तक सिलेक्शन नहीं होगा। जय हिंद, जय भारत, लव you मेरे साहिब को, भारत माता की जय, वंदे मातरम।